Good morning people, a very beautiful Friday morning. Welcome back to my YouTube channel. My name is Vatika Singh and आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताएंगे कि Biology में लेसन प्लान कैसे बनाते हैं। यहाँ पे हमारा प्रकरण है टीकाकरण। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपसे यह कहना चाहेंगे कि अगर आप पहली बार हमारे इस वीडियो को देख रहे हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, ताकि हम जब भी अपना नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट आपको जल्दी मिल जाएगी, जिससे कि आप हमारे किसी भी नए वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Biology में लेसन प्लान बनाने के लिए आपको सबसे पहले बीचों बीच सेंटर में आपको लिखना होता है पाठ योजना। इसे हम हेडिंग या टैग लाइन कहते हैं। यह बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में बोल्ड में और इसे बहुत ही सुंदर ढंग से लिखा जाता है। जबकि आप यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है पाठ योजना सेवन, इसका मतलब यह है कि यह आपका सातवां पाठ योजना है। उसके बाद आप लिखते हो विद्यालय का नाम, जिस विद्यालय से आप अपना बीएड बीटीसी डीएलएड कर रहे होते हैं ना, उस विद्यालय का आपको यहाँ पे नाम लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो दिनांक, जिस डेट को भी आप अपनी पाठ योजना बनाते हो ना, उस डेट को आपको दिनांक में यहाँ पे लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो विषय, जिस विषय में आप पाठ योजना बना रहे हो, जिस विषय की पाठ योजना आप बना रहे हो, उस विषय को आपको यहाँ पे विषय में लिखना होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने यहाँ पे विषय में लिखा हुआ है Biology, यानी कि हम Biology में पाठ योजना बना रहे हैं। उसके बाद आप लिखते हो चक्र, यहाँ पे हमारा चक्र है फर्स्ट, यानी कि जब बच्चों को क्लास में पढ़ाने के दौरान आपका जो भी पीरियड होता है उसी पीरियड को हम चक्र में लिखते हैं। यहाँ पे हमारा चक्र है फर्स्ट, यानी कि बच्चों के पढ़ाने का पीरियड हमारा यहाँ पे फर्स्ट है, इसलिए हमने चक्र में फर्स्ट को लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो कक्षा, जिस भी कक्षा की आप पाठ योजना बना रहे होते हैं उस कक्षा को आपको कक्षा में लिखना होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने कक्षा में एट्थ लिखा है, यानी कि हम एट्थ क्लास के लिए पाठ योजना बना रहे हैं। उसके बाद आप लिखते हो अवधि, पाठ योजना बनाने के दौरान आपके टीचर, आपके मैम के द्वारा आपको जो भी समय दिया जाता है पाठ योजना बनाने के लिए, उसी समय को, उसी टाइम को आपको अवधि में लिखना होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने यहाँ पे अवधि में थर्टी सिक्स मिनट लिखा हुआ है। इसका मतलब यह है कि इस पाठ योजना को बनाने के लिए हमारे टीचर, हमारे मैम के द्वारा हमें थर्टी सिक्स मिनट मिला है इस पाठ योजना को कंप्लीट करने के लिए, बनाने के लिए, इसलिए हमने अवधि में थर्टी सिक्स मिनट लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो प्रकरण, यहाँ पे हमारा प्रकरण है टीकाकरण, इसलिए हमारा यहाँ प्रकरण है टीकाकरण, इसलिए हमने प्रकरण में यहाँ पे लिखा हुआ है टीकाकरण। अब मैं आपको प्रकरण से बता दूँ, ये जो प्रकरण होता है ना, यह पाठ का नाम ही होता है। बस यहाँ पे क्या करना है, क्या करना, ये जो प्रकरण होता है ये पाठ का नाम होता है। इसको बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में बोल्ड में और इसे बहुत ही आपको सुंदर ढंग से लिखना होता है, क्योंकि यह जो होता है कि आपके पाठ योजना का फर्स्ट पेज होता है, इसलिए इन सारी प्रतिक्रियाओं को आपको बहुत ही सुंदर ढंग से और लिखना होता है। उसके बाद आप एक ऐसी सीधी लाइन खींच देते हैं जिसे हम ब्लैक बोर्ड एंट्री, इसे हम विषय का इंडेक्स भी कहते हैं। इस ब्लैक बोर्ड एंट्री में और इस विषय के इंडेक्स, इस ब्लैक बोर्ड एंट्री में, इस विषय के इंडेक्स में हमने आपको विषय के बारे में संक्षिप्त में सारी जानकारी यहाँ पे दे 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 रखी हैं। उसके बाद आप लिखते हो सामान्य उद्देश्य। तो मैं आपको पहले बता दूं कि यह सामान्य उद्देश्य होता क्या है और इसके क्या बेनिफिट होते हैं। जो सामान्य उद्देश्य होता है, जैसे कि जो जो विषय आप बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं उससे बच्चा क्या सीखेगा उसे ही हम सामान्य उद्देश्य कहते हैं। और सामान्य उद्देश्य में आपको अपने विषय से रिलेटेड अपने विषय के बारे में पाँच छः सात आठ पॉइंट्स आपको अपने विषय के बारे में लिखना होता है। और एक इंपॉर्टेंट जानकारी और एक बेनिफिट मैं सामान्य उद्देश्य के बारे में आपको यहाँ पे देना चाहूँगी कि जैसे कि आप Biology की बीस पाठ्य योजना बना रहे हो ना, तो आप अपनी Biology की बीसों पाठ्य योजना में यही सामान्य उद्देश्य आप बार बार लिख सकते हो। ये आपका यहाँ पे बेनिफिट हो जाता है। तो यहाँ पे सामान्य उद्देश्य में हमारे यहाँ पे पहला पॉइंट्स हमारा सामान्य उद्देश्य में है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो सामान्य उद्देश्य में हमारे यहाँ पे सामान्य उद्देश्य में पहला पॉइंट्स है छात्रों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना। दूसरा पॉइंट्स हमारे यहाँ पे है छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना। तीसरा पॉइंट्स हमारे यहाँ पे है छात्रों को सामान्य वैज्ञानिक सिद्धांतों से अवगत कराना। चौथा पॉइंट्स हमारे यहाँ पे है छात्रों की मानसिक शक्तियों का विकास करना। उसके बाद आप लिखते हो उसके बाद आप लिखते हो विशिष्ट उद्देश्य। तो पहले मैं आपको बता दूं कि ये विशिष्ट उद्देश्य क्या होते हैं और ये कितने टाइप्स के होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। जो हमारा विशिष्ट उद्देश्य होता है, जो पाठ आप बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं ना, उससे बच्चा क्या सीखेगा उसे ही हम विशिष्ट उद्देश्य कहते हैं। और ये विशिष्ट उद्देश्य जो है कि हमारे तीन प्रकार के होते हैं, तीन टाइप्स के होते हैं। पहला ये हमारा होता है ज्ञानात्मक उद्देश्य, दूसरा हो जाता है हमारा बोधात्मक उद्देश्य और तीसरा होता है हमारा कौशलात्मक उद्देश्य। इन तीनों उद्देश्यों में लगभग आपको दो दो पॉइंट्स लिखने होते हैं। तो यहाँ पे हमारा ज्ञानात्मक उद्देश्य में पहला पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है छात्रों को टीकाकरण के विषय में बताना। दूसरा पॉइंट्स हमारे यहाँ पे है विभिन्न टीकों के विषय में बताना। और बोधात्मक उद्देश्य में बोधात्मक उद्देश्य में हमारे यहाँ बोधात्मक उद्देश्य में पहला पॉइंट्स हो जाएगा रोग टीकाकरण तथा वैक्सीन के विषय में बताना। दूसरा पॉइंट्स हमारे यहाँ पे है लाभदायक तथा लगातार लगाए जाने वाले टीकों के विषय में बताना। कौशलात्मक उद्देश्य में हमारे यहाँ पे कौशलात्मक उद्देश्य में हमारा यहाँ पे पहला पॉइंट्स हो जाएगा कौशलात्मक उद्देश्य में छात्र विभिन्न प्रकार के टीकों के बारे में ज्ञान अर्जित कर पाएंगे। दूसरा पॉइंट्स हमारे यहाँ पे हो जाएगा कौशलात्मक उद्देश्य में छात्र स्वास्थ्य से संबंधित विभिन्न चिकित्सकीय ज्ञान पाएंगे। उसके बाद आप लिखते हो सहायक सामग्री। तो मैं आपको पहले बता दूं कि यह सहायक सामग्री होता क्या है। बच्चों को क्लास में जो भी विषय आप पढ़ाते हो उस विषय में आपको कोई भी टॉपिक बच्चों को समझाने के लिए ब्लैक बोर्ड पे आप जिन सामग्रियों का यूज करके बच्चों को वो टॉपिक एक्सप्लेन करते हो, समझाते हो, उसे ही हम सहायक सामग्री कहते हैं। और सहायक सामग्री के रूप में आप लिख सकते हैं चाक, डस्टर, इंजेक्शन व प्रकरण से संबंधित सामग्री आदि। उसके बाद आप लिखते हो पूर्व ज्ञान। तो पूर्व ज्ञान से मैं आपको बता दूं कि ये पूर्व ज्ञान क्या होता है। ये जो पूर्व पूर्व ज्ञान होता है ये लगभग सभी का एक ही समान होता है। बस यहाँ पे क्या करते हैं ना कि पाठ पाठ का नाम चेंज कर देते हैं। जैसे कि आप पूर्व ज्ञान में लिख सकते हैं छात्र टीकाकरण के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं, ऐसा आप पूर्व ज्ञान में लिख सकते हैं। उसके बाद आप बच्चों से प्रस्तावना प्रश्न करते हैं। प्रस्तावना प्रश्न करने के लिए आपको तीन कॉलम बनाने होते हैं। पहला कॉलम तो आप बनाओगे क्रम संख्या के कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखते हो। दूसरा कॉलम जो है कि आप बनाओगे छात्राध्यापिका क्रियाओं कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से प्रश्न पूछते हो। और तीस तीसरा और लास्ट कॉलम जो है कि आप बनाओगे छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम, जिसमें कि छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, बच्चों जब हम बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर हमें क्या देते हैं? तो छात्र आंसर देंगे, जब हम बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर हमें दवाइयाँ, मेडिसिन देते हैं। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, दवाइयाँ किन किन रूपों में दिया जाता है? तो छात्र आंसर देते हैं, दवाइयाँ टैबलेट, सिरप, वैक्सीन, टीका आदि में आदि के रूप में दिया जाता है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, टीका वैक्सीन लगाने में किसका प्रयोग करते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं, टीका लगाने में इंजेक्शन का प्रयोग करते हैं। चौथा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, इंजेक्शन से टीका लगाना क्या कहलाता है? तो छात्र आंसर देते हैं, टीकाकरण कहलाता है। पांचवा क्वेश्चन यहाँ पे हमारे छात्रों से है, टीकाकरण के विषय में आप और क्या जानते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं समस्यात्मक। इसका मतलब यह है कि पांचों क्वेश्चन का आंसर छात्रों को नहीं आता, टीकाकरण के विषय में छात्रों को कोई नॉलेज, कोई जानकारी नहीं है। उसके बाद हम लिखते हैं उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में आप लिख सकते हैं, बच्चों आज हम टीकाकरण के विषय में विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे, ऐसा आप उद्देश्य कथन में लिख सकते हैं। उसके बाद आप लिखते हो प्रस्तुतिकरण। यहाँ पे प्रस्तुतिकरण में कुछ नहीं लिखा हुआ है, बट आप प्रस्तुतिकरण में एक लाइन लिख सकते हैं, अध्ययन अध्यापन की दृष्टि से पाठ को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, ऐसा आप प्रस्तुतिकरण में लिख सकते हैं। उसके बाद हम व्याख्या करते हैं। व्याख्या करने के लिए हमें चार कॉलम बनाने होते हैं। पहला कॉलम तो हम बनाएंगे शिक्षण बिंदु का कॉलम, जिसमें कि हम लिखेंगे प्रतिरक्षा टीकाकरण, प्रतिरक्षण टीकाकरण ऐसा लिखेंगे हम शिक्षण बिंदु में। दूसरा कॉलम हम बनाएंगे छात्राध्यापिका क्रियाओं कॉलम, जिसमें कि हम व्याख्या करेंगे। और तीसरा कॉलम हम बनाएंगे छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, जिसमें कि हम लिखेंगे सभी छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। और हम ऐसा भी लिख सकते हैं छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम की छात्र ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे। चौथा और लास्ट कॉलम हम बनाएंगे श्यामपट्ट कार्य के कॉलम, जिसमें कि हम मुख्य मुख्य पॉइंट्स को लिखेंगे। तो अब हम व्याख्या करते हैं। रोगों से बचा बचा रोगों से बचाव हेतु टीकाकरण आवश्यक है। नवजात शिशुओं के मृत्युदर को कम करने हेतु सही सही समय पर टीकाकरण अति आवश्यक है। टीकाकरण के अभाव में कुछ विशेष रोग होते हैं। यदि हम चाहें तो इन रोगों से बहुत आसानी से बचा जा सकता है। विभिन्न प्रकार के रोगों रोग एवं टीके। पहला है हमारा टी टीबी। टीबी के रोग हेतु बीसीजी का टीका शिशु के जन्म से नौ माह के अंदर प्रथम खुराक तथा पाँच वर्ष के बाद द्वितीय खुराक दी जानी चाहिए। दूसरा हमारा यहाँ पे है खसरा तथा गलसुआ। खसरा तथा गलसुआ रोग से बचाव हेतु शिशु के नौ माह से बारह माह के अंदर खसरा के टी खसरा के टीका लगाना चाहिए। टीकाकरण का अभाव मृत्यु का कारण है। व्याख्या करने के बाद आप श्यामपट्ट कार्य में मुख्य पॉइंट्स के रूप में श्यामपट्ट कार्य में आप पहला पॉइंट्स यहाँ पे श्यामपट्ट श्यामपट्ट कार्य में लिख सकते हैं। टीकाकरण या वैक्सीन वैक्सीन में एक सुई सिरप जो कि साफ हो उपयोग किया जाता है। दूसरा पॉइंट्स आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, टीकाकरण में घुलित दवाइयों को शरीर में प्रवेश कराया जाता है। तीसरा पॉइंट्स आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, टीकाकरण में प्रत्येक बार नई सिरिंज का प्रयोग किया जाता है।
व्याख्या करने के बाद आप छात्रों से बोध प्रश्न करते हैं, जिसके लिए आप तीन कॉलम बनाएँगे। पहला कॉलम तो आप बनाएँगे बोध प्रश्न का कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखोगे। दूसरा कॉलम जो है कि आप बनाओगे छात्राध्यापिका क्रियाओं कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से प्रश्न पूछोगे। और तीसरा और लास्ट कॉलम जो है कि आप बनाओगे छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, जिसमें कि छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देंगे। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, टीबी के रोग से बचाव हेतु शिशुओं को कौन सा टीका लगा लगवाना चाहिए? तो छात्र आंसर देते हैं, टीबी के रोग से बचाव हेतु शिशुओं को बीसीजी का टीका लगवाना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, शिशुओं की मृत्यु का मुख्य कारण कारण क्या है? तो छात्र आंसर देते हैं, शिशुओं की मृत्यु का मुख्य कारण टीकाकरण का सही समय पर न लगवाना। शिशुओं के मृत्यु का सही कारण शिशुओं के मृत्यु का मुख्य कारण टीकाकरण का सही समय पर न लगवाना है। उसके बाद हम फिर से व्याख्या करते हैं, जिसके लिए हम फिर से वही सब सारी प्रोसेस को दोहराएँगे। हम व्याख्या करने के लिए चार कॉलम फिर से बनाएँगे। पहला कॉलम तो हम बनाएँगे शिक्षण बिंदु का कॉलम, जिसमें कि हम लिखेंगे विभिन्न प्रकार के टीके। दूसरा कॉलम हम बनाएँगे छात्राध्यापिका क्रियाओं कॉलम, जिसमें कि हम व्याख्या करेंगे। और तीसरा कॉलम हम बनाएँगे छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, जिसमें कि हम लिखेंगे सभी छात्र ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे। चौथा और लास्ट कॉलम हम बनाएँगे श्यामपट्ट कार्य के कॉलम, जिसमें कि हम मुख्य मुख्य पॉइंट्स को लिखेंगे। तो अब हम व्याख्या करते हैं। तीसरा, पोलियो, डिप डिप्थीरिया, कुकर, खांसी तथा टिटनेस, इन रोगों से बचाव हेतु शिशु के जन्म से छः से दस व चौदह सप्ताह पर प्रथम खुराक व एक से दो वर्ष तक तथा पुनः पाँच से छः वर्ष में दूसरी खुराक के रूप में पोलियो डीपीटी वैक्सीन लगवानी चाहिए। चौथा लिखेंगे कालरा। इस रोग से बचाव हेतु शिशु को कालरा का टीका जन्म से दो वर्ष के भीतर प्रथम खुराक के रूप में तथा प्रत्येक वर्ष गर्मी शुरू होने के पहले दूसरी खुराक के रूप में दिया जाना चाहिए। बच्चों व रोगों के बच्चों व रोगी के शरीर में रोग प्रतिरक्षण हेतु टीके लगाए जाते हैं, जिससे बच्चों के शरीर की रोग से लड़ने की रोग से लड़ने की शक्ति बढ़ती है। टीकाकरण से रोगी व शिशु में कई संक्रामक बीमारियों की रोकथाम होती है। पोलियो के अतिरिक्त सभी रोग प्रतिरक्षण टीके इंजेक्शन द्वारा दिए जाते हैं। व्याख्या करने के बाद आप श्यामपट्ट कार्य में मुख्य पॉइंट्स के रूप में आप पहला पॉइंट्स यहाँ पे श्यामपट्ट कार्य में आप लिखेंगे, टीकाकरण के द्वारा अब विभिन्न प्रकार के रोगों रोगों के बचाव हेतु दवाइयाँ उपलब्ध कराई गई हैं। टीकाकरण के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के टीके उपलब्ध हैं, जो कि छोटे नवजात शिशु में प्रतिरक्षा प्रणाली हेतु दिया जाता है। दूसरा पॉइंट्स आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, मिशन इंद्रधनुष, जिसका उद्देश्य सन 2020 तक भारत के सभी बच्चों का टीकाकरण करना है। इंद्रधनुष के सात रंग इक्वल टू सात बीमारियों के टीके, ऐसा आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे। व्याख्या करने के बाद आप छात्रों से बोध प्रश्न करेंगे, जिसके लिए आप तीन तीन कॉलम बनाएंगे। पहला कॉलम आप बनाएंगे बोध प्रश्न का कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखोगे। दूसरा कॉलम जो है कि आप बनाओगे छात्राध्यापिका क्रियाओं कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से प्रश्न पूछोगे। तीसरा और लास्ट कॉलम जो है कि आप बनाओगे छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, जिसमें कि छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देंगे। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, कालरा का टीका कब लगवाना चाहिए? तो छात्र आंसर देते हैं, कालरा का टीका गर्मी शुरू होने के पूर्व लगवाना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन हमारा यहाँ पे छात्रों से है, टीकाकरण से क्या लाभ है? तो छात्र आंसर देते हैं, टीकाकरण से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है तथा रोगी को रो, रोगों का उपचार होता है। उसके बाद आप छात्रों को गृह कार्य देंगे। गृह कार्य के रूप में आप छात्रों को देंगे, सभी स्टूडेंट सभी छात्र टीकाकरण से संबंधित टीकों का नाम याद करके लिख कर आएंगे। ऐसा आप छात्रों को गृह कार्य के रूप में आप गृह कार्य दे सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो आप हमारे वीडियो को कमेंट करके बताइए कि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा, पसंद आया। और आप हमारे इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। और हमने इस पाठ्य योजना की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। हमने वहाँ पे आपको इस पाठ्य योजना की ब्लॉगर लिंक, ट्विटर लिंक और ड्राइव लिंक, तीनों लिंक आपको हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पाठ्य योजना की लिंक आपको दे रखी है। आप वहाँ से लिंक को डाउनलोड करके पाठ्य योजना को देख सकते हैं। पाठ्य योजना में आपको कोई भी क्वेश्चन मुझसे पूछना हो या कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी दिक्कत हो, आपको कोई भी क्वेश्चन मुझसे पूछना हो, कोई भी क्यूरी करना हो पाठ्य योजना को लेके, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं और मैं आपके क्वेश्चन का वहाँ पे आपको रिप्लाई करूँगी। और आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे मेल भी कर सकते हो। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। साथ ही साथ आप बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी हम नया अपना वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट आपको जल्द ही मिल जाएगी, जिससे कि आप हमारे किसी भी वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। And I am telling you, please like and share this videos and subscribe my channel Vatika Singh and don't forget to put on the notification bell so that you don't miss the upcoming videos. तो हम आपसे फिर से मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ।